नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Singh mathematics पे। मैं विशाल सिंह आप सभी को तहे दिल से आपके परिवार सिंह मैथमेटिक्स पे स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, ये वीडियो इतना खास होने वाला है, हम लोग देखने वाले हैं सबसे बड़ी वैकेंसी, अब तक का रेलवे में सबसे बड़ी वैकेंसी का कंपटीशन लेवल का क्या सीन है, किस लेवल का कंपटीशन लेवल है। हम लोग एक एक्चुअल डेटा के माध्यम से समझने वाले हैं कि किस जोन में कितने फॉर्म फिल किए गए, कितने टोटल वहां पर वैकेंसी थी और कंपटीशन का परसेंटाइल क्या है, या ऐसे समझे कि एक सीट के लिए कितने विद्यार्थी के बीच में होड़ मची हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, और ये भी समझेंगे इस वीडियो में कि किस जोन में सबसे हाई कंपटीशन लेवल है। जैसी मैं बोला आप लोग समझ गए होंगे कि कौन सा वो जोन हो सकता है जिसमें सबसे ज़्यादा कंपटीशन हाई है। तो सबसे पहले देखिए rrc group D टोटल जो वैकेंसी है एक लाख तीन हजार सात सौ उनसठ, one lakh three thousand seven hundred sixty nine, और टोटल जो फॉर्म फिल किए गए एक करोड़ पच्चीस लाख अट्ठाईस, यहाँ देखिए एक करोड़ पच्चीस लाख अट्ठाईस हजार चार सौ चौहत्तर, ये एक्चुअल डेटा है जो इतने फॉर्म फिल किए गए हैं। अब यहाँ देखेंगे जोन लिखा हुआ है, कितने फॉर्म फिल किए गए, उस जोन में कितने फॉर्म भरे गए और वहां पर वैकेंसी कितनी थी, मतलब कितनी सीट है और एक सीट के लिए कितने स्टूडेंट के बीच में आपसी में कंपटीशन है, वहां पर कितने, मतलब यहां पर देखिए लिखा हुआ है कि इलाहाबाद जोन, इलाहाबाद जोन की बात करें तो टोटल फॉर्म गिरा है नौ लाख ग्यारह हजार बयासी, मतलब नौ लाख ग्यारह हजार एटी टू, इतने फॉर्म फिल किए गए हैं, भरे गए हैं। और यहाँ पर वैकेंसी है चार हजार सात सौ तीस और परसेंट पर सीट अगर हम कंपटीशन चेक करें तो 192, मतलब एक सीट के लिए एक सौ बानवे विद्यार्थी के बीच में आपस में फाइट चल रही है। तो आप समझ सकते हैं कि किस लेवल का कंपटीशन है। अब देखते हैं जयपुर के बारे में। जयपुर में फॉर्म फिल किया गया नौ लाख इकसठ हजार सत्ताईस, सीट है यहाँ पर पाँच हजार दो सौ उनचास और यहाँ पर पर सीट की लड़ाई चल रही है 183, मतलब एक सीट के लिए एक सौ तिरासी स्टूडेंट के बीच में कंपटीशन है। इसी तरह से बात करेंगे बिलासपुर का दो लाख तिरासी हजार दो सौ इक्कीस, एक हजार छह सौ चौंसठ वैकेंसी थी, एक सौ सत्तर यहाँ पर पर सीट कंपटीशन है।
हाजीपुर जोन की बात करते हैं, फॉर्म फिल हुआ पाँच लाख तिहत्तर हजार तीन सौ चालीस, यहाँ पर वैकेंसी है तीन हजार पाँच सौ तिरसठ और एक सीट के लिए एक सौ इकसठ बच्चे के बीच में फाइट है। गोरखपुर जोन की बात करते हैं, टोटल फॉर्म गिरा छः लाख बीस हजार आठ सौ पच्चीस, टोटल वैकेंसी है चार हजार दो और एक सीट के लिए एक सौ पचपन विद्यार्थी के बीच में क्या है, फाइट है, कंपटीशन है। आगे देखते हैं कुछ और जोन है उनमें कितने फॉर्म भरे गए। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो है आपका दिल्ली जोन में। यहाँ देखते हैं N R new Delhi, new Delhi में एक करोड़, यहाँ देखिए नब, यहाँ सॉरी उन्नीस लाख उन्नीस लाख तीन हजार सात सौ उनतीस फॉर्म फिल किए गए दिल्ली जोन में। और यहाँ पर सीट देखिएगा, टोटल वैकेंसी कितनी है तेरह हजार एक सौ तिरपन और एक सीट के लिए एक सौ चवालीस विद्यार्थियों के बीच में फाइट चल रहा है। जबलपुर की बात करें तो पाँच लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ नवासी इतने फॉर्म फिल किए गए, यहाँ पर वैकेंसी है चार हजार उन्नीस और एक सीट के लिए वन थर्टी वन विद्यार्थियों के बीच में फाइट है। भुवनेश्वर की बात करें तो तीन लाख अट्ठारह हजार तिरपन, दो हजार पाँच सौ पचपन वैकेंसी, एक सौ चौबीस यहाँ पर पर सीट कंपटीशन है। मतलब गोरख गोरखपुर, अब यहाँ देखिए सॉरी गुवाहाटी की बात करते हैं, गुवाहाटी तीन लाख बावन हजार आठ सौ चौबीस फॉर्म फिल किए गए, सीट है दो हजार आठ सौ चौरानवे और यहाँ पर कंपटीशन लेवल है वन ट्वेंटी टू। कोलकाता की बात करें तो कोलकाता में दो जोन है, कोलकाता में दो जोन है, समझिएगा। तो कोलकाता में एक में ग्यारह लाख चौंसठ हजार छः सौ बयासी, यहाँ पर वैकेंसी है दस हजार आठ सौ तिहत्तर, कंपटीशन है एक सौ सात। सिकंदराबाद की बात करें तो नौ लाख अड़तालीस हजार चार सौ अट्ठारह और सीट है नौ हजार तीन सौ अट्ठाईस, कंपटीशन लेवल है वन हंड्रेड वन। कोलकाता की बात करें, देखिए एस ई आर कोलकाता और सेंट्रल रेलवे कोलकाता, तो यहाँ पर देखिए उनचास लाख उनचास नहीं चार लाख चौरानवे हजार दो सौ सतहत्तर, चार लाख चौरानवे हजार दो सौ सतहत्तर सीट है चार हजार नौ सौ चौदह और यहाँ पर कंपटीशन लेवल है हंड्रेड। इस तरह से सेंट्रल रेलवे मुंबई की बात करें नौ लाख सात हजार तीन सौ नब्बे, यहाँ पर वैकेंसी है नौ हजार तीन सौ पैंतालीस और कंपटीशन लेवल यहाँ पर नाइन्टी सेवन है, संतानवे है। यहाँ पर देखते हैं Western railway Mumbai, west railway Mumbai में सबसे कम कंपटीशन है। यहाँ पर फॉर्म फिल किए गए नौ लाख नब्बे हजार चार सौ सत्तर, वैकेंसी है दस हजार सात सौ चौंतीस। तो यहाँ पर कंपटीशन का लेवल है 92, मतलब एक सीट के लिए 92 स्टूडेंट्स के बीच में फाइट है। तो डियर आप इस तरह से देख सकते हैं, मैंने आपको complete zone wise total form fill, total vacancy और एक सीट के लिए कितने विद्यार्थियों के बीच में कंपटीशन है दिखाया। इससे आपको ये रियलाइज हो गया होगा कि कंपटीशन का किस प्रकार का लेवल चल रहा है, कितना बड़ा कंपटीशन है एक बहुत बड़े वैकेंसी में। अब तक का रेलवे का सबसे बड़ा वैकेंसी, जहां पर एक लाख के समथिंग टोटल वैकेंसी है, इतनी बड़ी वैकेंसी में ये कंप्लीट कंपटीशन लेवल है जो आपको इस वीडियो के माध्यम से मैंने समझाने का जोन वाइज प्रयास किया। उम्मीद करेंगे कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने साथी मित्रों दोस्तों भाइयों में जरूर शेयर करिएगा और लाइक बटन पे हिट कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुंचते जाए। तब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुद का ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।